काल एक बहुत ही अनोखा और मस्तिष्क चकित करने वाला किरदार था, उसके अजीब से कृत्रिमताएँ और अनोखे अनुभवों ने उसे सबसे अलग बना दिया था। एक दिन काल ने फैसला किया कि वह एक बड़े शहर की सैर पर जाएगा। उसने अपनी सारी अनप्रिय चीज़ें भी साथ ली, उसकी खास टाइम मशीन भी, जो केवल उसके पास थी। काल के पहले ही कदम से वह गुम हो गया। वह एक जंगल में पहुँच गया जहाँ प्राचीन जादूगरों के छल कपट से भरा राज्य था। वहाँ काल ने एक बड़े जादूगर से मिला, जिसने उसे एक पुरानी किताब के बारे में बताया। उस किताब में ऐसा जादू था जो किसी को भी हंसा सकता है, चाहे वह कितना भी उदास हो। दबवर्स द्वारा संचालित। अब हर कोई काल के चारों ओर उत्साहित हो जाता था, उसकी हर बात पर हँसी और मस्ती छा जाती थी। लोग उसे जानने के लिए पागल हो गए थे और काल के हंसाने के तरीके से उनकी दिनचर्या बदल गई थी। और इसी तरह काल ने अपनी अनोखी और मस्तिष्क चकित करने वाली कहानी सुनाई, जिसमें हर कोई हंसता और हर कोई खुश होता था।